Good morning to all of you. कैसे उम्मीद करता हूँ शानदार होगे। दिल्ली पुलिस वालों, वर्दी के जवानों, दीवानों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ शानदार। अपना अपना स्कोर कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालें और मैं आपको कट ऑफ पे भी एक वीडियो बनाएंगे, अपना डाटा ज़रूर देना हमें कि सर मेरा इतना स्कोर बना। बट मैं एक रीज़न बताता हूँ कि आपका स्कोर कम क्यों हुआ। जीएस, और जीएस में मैंने पहले भी बहुत सारी वीडियो में वीडियो में बोलता था कि जो दिल्ली पुलिस पर आप यूट्यूब पे ये वीडियो पढ़ रहे हो, ये देख रहे हो, इनमें से दो परसेंट भी नहीं आना, क्योंकि जीएस का जो लेवल पहले होता था और आज के लेवल में बहुत फ़र्क है। बक्सर का कभी युद्ध हुआ, कौन सहनाई बजाता है, फलाना, ये चले गए ये ज़माने जो अक्सर यूट्यूब पे देखे जाते हैं, ऑब्जेक्टिव एमसीक्यू क्वेश्चंस देखे जाते हैं। आप ईमानदारी से कमेंट सेक्शन में बता दो, आपके स्कोर का भट्ठा बैठना क्या जीएस नहीं था? जीएस एक ऐसा पोर्शन था जिसको आपने क्या बोला, वन लाइनर समझ लिया कि जो यूट्यूब पे या जो हम पढ़ते हैं, प्रैक्टिस में आते हैं, वो क्वेश्चन आएंगे। नहीं, जीएस आजकल रफ एंड टफ पढ़नी पड़ती है। रफ एंड टफ का मतलब एक पॉइंट अगर आपको आता है तो उसको 20 से 30 पॉइंट निकालने का मादा आपको आना चाहिए। ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक रहा है दिल्ली पुलिस में जिन बच्चों का नहीं हुआ। अगर ये बात मेरी झूठ है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। जीएस को रफ एंड टफ कैसे पढ़ा जाता है? एनसीईआरटी की बुक उठा के ढंग से छठी से दसवीं तक की, जब शुरुआत में किसी बच्चे का बेस ना हो तब बताता हूँ। छठी से दसवीं तक की एनसीईआरटी उठा के यार एक बुक आती है टाटा मैकग्रा हिल की एनसीईआरटी सार संग्रह। ये वनडे एग्जाम के लिए बता रहा हूँ ना कि मैं यूपीएससी या पीसीएस के लिए। फिर एनसीईआरटी सार संग्रह लगाने के बाद फिर जितने भी आज तक के किसी भी एसएससी में, रेलवे में आए हुए हैं, स्पीडी को पढ़ना, फिर घटना चक्र के एमसीक्यू लगाना, फिर आप एम अपने जो आपके मॉक टेस्ट हैं वो लगाना, या फिर आप जहाँ से कोचिंग दे रहे हैं उसको सिलेबस को कवर करना, उसको बोलते हैं रफ एंड टफ। और फिर खुद भी कोई पॉइंट मिल जाए, जैसे हम क्वेश्चन ही पूछ लें कि आईपीएल किसने जीता, तो आईपीएल के बारे में हमें इतना पता होना चाहिए कि इंडियन प्रीमियर लीग शुरुआत तब से हुई, दो हज़ार सात आठ में शुरुआत हुई, सर राजस्थान रॉयल्स ने जीता, उस समय शेन वार्न कप्तान हुआ करते थे। अब की बार कौन सा संस्करण है, कौन सबसे ज़्यादा बार जीती है, ठीक है, इसकी प्राइज मनी क्या है, किस तरीके से इसमें सबसे महंगा खिलाड़ी कौन गया है, ठीक है ना, आज तक किसने आईपीएल प्रीमियर लीग नहीं जीती है, कि कौन ऑर्गेनाइज करता है, बीसीसीआई करती है, बीसीसीआई का अध्यक्ष रोजर बिन्नी है, उसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठाईस में होती है, हेडक्वार्टर मुंबई में। तो कहने का मतलब एक क्वेश्चन को हम इतना एलोबरेट कर दें कि उस क्वेश्चन को अगर हम हमारी नॉर्थ इंडिया की भाषा में बोलें तो ऐसी तैसी कर दें उस क्वेश्चन की, उस क्वेश्चन से बाहर अगर कुछ भी पूछे तो हम कर देंगे। तो ये था। अब सर कम स्कोर हुआ तो करें क्या?
मोस्टली वही बच्चे हैं जिनकी उम्र 18 से 25, 18 से 23, 18 से 26 के बीच में है। तो अब एसएससी जीडी पे अपना फोकस करें, एसएससी जीडी पे अपनी जान लगा दें, लेकिन गलती मत दोहराना। साढ़े सात बजे मेरी भी क्लास होती है, मेरी टीम की रेगुलर फ्री ऑफ क्लास होती है, जो मैथ की भी होती है, बहुत ज़बरदस्त तरीके से दीपक सर करवाते हैं, साइंस की दीपक सर दूसरे चौरान साहब करवाते हैं, फिर पंकज सर रीजनिंग कराते हैं, और शाम को साढ़े सात बजे मेरी क्लास होगी हिंदी की और जीएस की। आप जीएस की दो चार क्लास लगा के देखो साढ़े सात बजे, फिर आपको एक डिफरेंस ना दिखे तो अनसब्सक्राइब करके चले जाना, ठीक है। रही बात हिंदी की, मैं यहाँ पर आपको एक बात बोलूँगा, यहाँ पर 20 नंबर मैथ, 20 रीजनिंग और 20 आपका क्या रहेगा जीएस और 20 की हिंदी रहेगी। मेरा सब्जेक्ट ना होने के बावजूद भी मैं ये ज़रूर बात कहूँगा कि आपका स्कोर मैथ और रीजनिंग जरूर बताएंगे बीस बटा बीस, ठीक है, बना देंगे चालीस बटा चालीस, नो डाउट। बट यहाँ फिर वही गलती मत करना जीएस वाली, बीएस क्वेश्चन आएंगे चालीस नंबर के, इसको भी हल्के में मत लेना, ठीक है। और हिंदी को इतना मत पढ़ा करो यूट्यूब पे कि हिंदी ही हिंदी दिखे कि हम हिंदी पहली बार पढ़ रहे हैं। हिंदी को अगर दो चार बार अच्छे से रिवीजन किया तब भी बीस बटा बीस आ जाएंगे, ठीक है ना। अब मैं हिंदी पढ़ाऊंगा आपको, लेकिन वो नहीं बोलूंगा कि हिंदी की रेगुलर क्लास देखो, एक बार ढंग से सिलेबस आप यूट्यूब से कर लिया, क्योंकि हम तो रेगुलर करवाएंगे, एक बार कर लिया that's all, अपना फिर रिवीजन को एमसीक्यू लगाओ that's all. Hindi के पीछे भी इतना मत पड़ जाना कि आप और सब्जेक्ट को भूल जाओ, तीन को। जीएस है वही बराबर का पोर्शन है, ठीक है ना। आप ये मत सोचा करो कि मैं यहाँ पूरे का स्कोर कर दूंगा और उसमें कम में काम चल जाएगा, वो जमाना गया बेटा, ठीक है ना। पिछली कट ऑफ देख लो, अस्सी में से कितने पे थी, सत्तर बहत्तर क्वेश्चन ठीक होते थे तब सिलेक्शन हुआ है अस्सी पोस्ट पर। तो ये गलती मत दोहराना, ठीक है। ऑल the best, आपके एसएससी जीडी की जर्नी में महत्वपूर्ण रोल अदा करेंगे और ईमानदारी से पढ़ाएंगे और अच्छा कंटेंट देंगे। वन लाइनर जी के आपको नहीं पढ़ाएंगे, और वन लाइनर जी के डिफरेंस यहाँ आप देख भी लेना, ठीक है ना। चलो all the best, love you सभी को, और दिल्ली पुलिस का अपना कमेंट और, और जरूर कमेंट करना। All the best, best of luck, जय हिंद, जय भारत।